हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल अब्रिती फैसंविला आज की उड़े में हम लेड्डू को पाल जी के लिए हुडी ट्रस बनाएंगे यह देखें यह हमने रुमाल से बनाया है बहुत ही कुपसुरत है और हल्के-ल्की ठंड स्टार्ट हो रही है तो देखें यह ठंड के लिए बहुत ही कंफटिबल है नीचे इन्होंने पैंट पहने है और उपर से इन्होंने हुडी पहन रखिए हमने एकदम सिंपल तरीके से आपको हुडी बनाना बताया है आप सिर्फ एक सर्कल कट करें और बहुत आसानी से बना सकते हैं आप पूरी वीडियो इस तरह से खीच रहे हैं और हमने सर्कल में कट किया हुगा है तो पूरा बहुत अच्छे से फैल रही है जिस वज़े से resistant अच्छे आती है और àplam mechanics जाइन को सब्सक्राइन नहीं कि पिंड़े करने चสहाएं तो आपको में और इस सब्सक्राइन में अच्च…. फिर भी खिर आपको कोई चीज नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट बोख्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं यह देखें कितने क्यूट लग रहे हैं तो वीडियो इस्टार्ट करें से पहले काईज़ अगर आपने अबी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो प्लिज साथ में बेल आइगान पर प्रिसकर करें ऑलikes करें जिसे अनकी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मि अगर आप यहां पे इस रुमाल की लंबाई और चड़ाई देखेंगे तो यह देखे यह दर से 9 इंच है और इधर से यह 9 इंच है इसकी लंबाई और इस तरह की रुमाल आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगी 10-15 रुपे में बहुत ही सोफ्ट है बहुत ज़् यह क्या करना है यह center से इस तरह से मोरना है मैं एकड़म बालीग से आपको अब डिटेईल में बताऊंगी कोई दिक्कत नहीं होगी यह देखें यह हमने यहां पे इसे मोल लिया यहां पे यह इस तरह से हुआ अब हम क्या करेंगे यहां पे यह दोनों हिस्सा पकड़ेंगे और देखें इसे हम आगे की साइट खीच रहे हैं यह हमने इसे फ्रंट की साइट खीचा यहां पे यह हमारा एक्स्ट्रा यह इतना निकल के आ ग यहां पर एक आलपीन से सेट कर देथी हुँ इसे यहां से हिले नहीं और सीवप्टस। यहां पर हमने इस तरह से रखना है यह देखें और यहां से हमें मार्क लगाना है तो यह हम 3.3 इंच का मार्क लगा रहा है यह देखे इस तरह से इंच्डे . और फिर सेंटर पर हम 3.5 इंच का मार्क लगा लेंगे यह थोड़ा सा मार्क समझ नहीं आ रहा है आप किसी दूसरे चीज़ से भी लगा सकते हैं जो भी फैब्रिक हो आप उसके अलची से बना सकते हैं यह देखें यह हमने यहां पर भी मार्क लगा दिया हमने तीन मार्क लगा दिया साड़े तीन तीन इंच पर यहां से साड़े तीन इंच यहां से यह साड़े तीन इंच और यहां से यह साड़े तीन इंच अब हमें क्या करना है इन तीनों मार्क को ऐसे मिला देना है यह देखें यह इस इसे पेसे हम यहां पे इसे राउंड में कट कर देंगे एकदम सिंपल सा तरीका है कोई दिक्कत नहीं होगी आज जरूर ट्राइ करें अपने कुपाल जी को मुझे तो समझ आ रहा है कि मैंने मार्क कहां से लगाया साथ आप लोग को ना समझ आ रहा हो यह हमने कटिंग कर दी यह देखें इस तरह से कट होगा है हम इसे ओपन करेंगे और जब आप इसे खोलेंगे तो यह आपको इस तरह का मिलेगा जैसा हमारा एक हाफ सरकल होता है कुछ उससे थोड़ा सा बढ़ा है हाफ सरकल से इस तरह का अब हमें क्या करना है यह जो सरकल वाला है इसे हमें लॉक करना है तो इसे लॉक करने के दो तरीके हैं एक तो आप क्या करें रेट कलर में रिबन ले जो रिबन हमारी आती है मार्केट में उस तरह से रिबन ले सकते हैं जैसे मालीजे यह टिशू रिबन है मैं आपको बता र का फैब्रिक यूज करूंगी इसे लॉक करने के लिए तो यहां पर देखिए यह हमने अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है यह हम इसे ऐसे सीधा रखते हैं और हमें कभी भी गुलाई पी अगर लॉक करना है तो और पट्टी कट करनी होती है देखिए ऐसे एक तिलची लाइन यहां से यह एक इंच की पट्टी होती है कि हमने एक पट्टी कट की एक और कट कर लेते हैं जिससे WhatsApp ना पड़े है एक दॉसप्ऐ सा तरीका है आप देखिएंगा कितने आसानी से आप बना के इसे रैडी कर सकते हैं यह हमने और पट्टी कट की जवाब कट करेंगे तो ऐसे आपको तीर्ची साइड मिलेगी और इसे अगर आप खीचेंगे तो यह देखिए यह स्ट्रेचबल है फैलती है हम क्या करेंगे दोनों को ऐसे क्रॉस करके अब हमें क्या करना है यह उपर की साइड इसकी हम इस तरह से कट करके बराबर करेंगे और बराबर करने के बाद हम यहां से स्टार्ट करेंगे लगाना तो आप स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऐसे फोल्ड कर लें और फोल्ड करने के बाद ऐसे डबल कर लें और डबल करन यह दिखिए हमने यहां पर सिलाई लगा लिए एंड भे हमने यहां पर देखिए हाफ इंचे ख्रा रखके से कट कर दिया है अब हमें क्या करना है इसे हम ऐसे उल्टी साइड ले आएंगे और उल्टी साइड हम यह हमने जो हाफ इंचे कर राखा है इसे अंदर ऐसे मोड़ेंगे और पूरा ऐसे हमें पलट देना है यह देखें इस तरह से ऐसे पलट के यहां से एक सिलाई लगा देना है और पूरे र पीछे से हमारा हो गया है यह साट से हमने और यह तीनों हमने लॉक कर दिया है यह से एसी इसे यह वग्यार चाहिए और यहां से अजय से बेhet जब तक आप बन करने के लिए कुछ भी नहीं तबको आप चड़ा देना और चड़्हाने के पाथ हम क्या करेंगे यहीं पर एक पिं कर देंगे बहुत दीजी तरीका मैं आपको बता रहूंवाँ आप बहुत आसाने सी बना लेंगे गयाज ये देखे, यह हमने यहां पे 銅 कर दिया अब हमें क्या कर आँए यहां पे एक सिलाई लगानी है तो आपको मैं बताती हूं कि कैसे सिलाई लगा हैं? यहां से आपको ये 1.25 इंच यह देखे मैं आपको चॉक से मार कर कर दिखाती हूं अब सिबसे पहले तो आप समझ ले 1.25 इंच कितना है यह एक इंच है और यह 1.25 इंच है एक इन्च और 2500 इंच के बीच में हो जाएगा हमारा 1.25 इंच मतलब कि हमें यहां पर 1.25 इंच के करीब में मार्क करना है यह हमने कर दिया यह देखिए और हम इधर भी कर देंगे 1.25 मुझे तुछ के करीब में मार्क कर दिया यहां से आप पिन लगा लेंगे अगर आपके पास ऐसी ऑल पिन नहीं तो आप सूवी भी लगा सकते हैं यहां पर यह अनल यहां पर सिलाइ लगानी है तो आपको ध्यान देना है कि यहां उपर जोहां भी आपका मार्क आ रहा है यह देखें यह मेरा मार्क किस्से लग नहीं रहा है क्योंकि इसमें फर है यह मैंने यहां पर मार्क लगाया है अलका-वालका सा मुझे समझ में कि यहां तक है यहां से भी एक इंच के से कम नहीं होना चाहिए एक पुझण को आप ही इन्च को क्यी रख सकते हैं वह भी ठीक रहेगा कि और इदर से भी हमने यहां पर 1.25 एंच लंबा रखा है मतलब कि यहां से यहां तक 1.25 और यहां से यहां तक भी 1.25 इंच तो सेम चीज हमें इधर भी करनी होगी 1.25 इंच यहां से है 1.25 इंच यहां से हो गया और इसे हम मिला देंगे अब हमें क्या करना है यह जो हमने मार्क किया है उचीजी है 1 चीजी लगाएं गए इसलाय हम हलका सकते होई एक हम आपको लगाएं से छिए हैं कि reports अमने घ्रस आइन पर भेला एंट ऐसे इसला पीछए बिसिरी इसलाय आपको नहीं काटनी है इस तरह से एक कट लगा देना है अब सेम तरह से सिलाई और कठम इधर भी लगाएंगे चलिए लगा लेती हूं फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है यह देखें हमने दोनों तरफ सिलाई और कट लगा दिया है हम क्या करेंगे यहां से खोल कि यहीं इस सीधा कर लेंगे इस तरह से कोई दिक्कत नहीं होगी आपको बहुत आसानी से हो जाएगा और इतना यह सॉफ्ट है गाइस मैं आपको क्या बताऊं बहुत ही खुबसूरत फैब्रिक है यह इस तरह कि अगर रुमाल मिल जाती है तो आप कई सारी पुश्राक बना सकते हैं कोपाल जी के लिए मैं आगे इ लिए आपको ड्रसस बनाना बताऊंगी यह देखें और अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगती है तो प्रीज आप लोग लाइक भी क्या करें आप लोग लाइक नहीं करणे है वीडियो को और आप में से जिन लोगों ने भी तक चैनल नहीं सब्स्राइब किया है त पीछे से हलका सा लंबा दिख रहा होगा आपको और आगे से हलका सा छोटा जब हम इसे पहराएंगे तो बहुत अच्छे से साइट होगा कानाजी के ऊपर अब देखिए हमारा इतना काम तो हो गया है हमें क्या करना है यहाँ पर वेल्क्रो लगानी है तो हमने यहाँ पर यह वेल्क्रो लिए है इसकी जगा पर चिट्चेट बटन भी लगा सकते हैं इसका यह जो रफ वाला हिस्सा है यह हम यहाँ ऊपर की साइड लगाएंगे इस तरह से और जो सौफ्ट वाला हिसा है वो हम यहां अंदर की साइड लगाएंगे तो चली हम यहां पर एसे लगा देते हैं यह देखिया है यह हमारी हुडी रेडी हो गई है यहां से यह वेलकोरी की हल्प से बंद हो जाएगी बुखुत ही खुबसुरत है यह गाईज़ अभी मैं आपको गुपाल जी को पहना के दिखा दूँगी यहां पर एक चीज और कर सकते हैं इसका यहां पर जो पीछी वाला हिस्सा है यहां पर आप यहां से यहां तक थोड़ी दूर सिलाई ऐसे लगा सकते हैं कच्ची करके लगा देए या फिर आप चली मैं आपको सिल के दिखाई देती हूं ने तो इसमें से कुछ लोगों कन्फूजन हो जाएगा कि देदी आपने क्या बताया था यहां पे तो मैं आपको करके दिखा देटी हूं यह देखिए यह इसका जो बैक वाला हिस्सा है यह इतनी दूर फिर नेक पर आयेगा आपको देखे समझ में आ रहा होगा देखके तो यहां पर यह जितने दूर नेक पर आएगा उतने दूर पर हमें सिलाई लगा देनी है थोड़ी दूर देखिए कैसे लगाएंगे पहले तो हम अपने नॉट को छूपा देते हैं कहीं तब हम साइट से सिलाई सुरू करेंगे यहां से हमने सिलाई स्टार्ट करनी है यहां पर आप एक ऐसे नॉट लगा दे नहीं तो जब आप इसे सिल्के खीचेंगे तो दिक्कत होगी और नॉट रहेगा तो फिनिशिंग आएग बिलकुल ऑफिसनल है अगर आप इसे नहीं करेंगे तो भी कोई दिक्त नहीं है वह तो बस मैंने आप लोग को दिखाने के लिए कर दिया है तो मैंने बोल दिया था वीडियो में तो कुछ लोग को कर्फीजन हो जाती है कि आपने कैसे किया बस इस वज़े से मैंने इसे कर इसे क्या होगा यहां पे यह नेक पे हमारा हुडी का सेप ले लेगा यह देखिए यह पीछे से इस तरह का सेप ले लेगा बस यहां पे हमें नॉट लगा के कट कर दिना है यह हमारा कंप्लीट हो जाएगा यह दिखिए गाइस हमारी हूडी तो कम्प्लीट हो गई है यहाँ पे हम बटन लगा सकते हैं का जिसे देखने में थोड़ी सी सोवर लगे बहुत ही खुबसुरत लग रही है और अब हमने यहाँ पे अपनी रुमाल ली हुई है इसका बचवाल रहिसा इसे हम उपर की पैंट बनाएंगे तो पैंट के लिए हमने यहाँ पर करना है उपर से इसकी लंबाई हम रख लेते हैं 3 इंच यह देखिए 3 इंच और यहाँ से यह जो हम ने इसके लिए लंबाई है वह हम 7 इंच रख लें तो यहां से इसे कट कर लेती हूं इस 7 इंच हो गया और इधर से हम इसे कट करने वाले हैं 3 इंच तो यहां से डबल करके कट कर लेंगे तो एजी रहता है थोड़ा सा मैंने आपके सामने ही कटिंग भी दिखा दी यह देखे 3 इंच आ रहा है तो यहां पर हम इसे 3 इंच कट कर देंगे यह हो गया अब हमें क्या करना है यहां पर सबसे पहले तो हम इसे ऐसे उल्टा करेंगे और उल्टी सैट से हम यहां पर ऐसे थोड़ा सा चोड़ा ऐसे आप अब यहां पर हम क्या करेंगे लास्टिक लगाएंगे तो मैंने यहां पर यहां पर यह लगा देना है चलिए हम यहां से लगा देते हैं यहां पर यहां पर यहां से डबल करेंगे और डबल करने के बाद यहां से एक सिलाई लगा देंगे आप क्या करना है यह जो हमने कट लगाया है इन दोनों कट को ऐसे आपस में मिलाएंगे और यहां पे ऐसे V-shape में एक सिलाई लगा देंगे यह देखे हमने हाँ पे V-shape में सिलाई लगा दी है यह ज़ाद आपको दीखना रहा हो वीडियो में देखे क्लियर दिखनी रहा है फ़र वाला फैबरिक इस पर सोड़ी सी दिकत होती है हमने यहां से ऐसे और यहां इती दूर सिलाई लगाई है अब सिलाई के अंदर का हिस्सा मैं भी कट करके निकालूंगे तो आपको समझ में आ जाए है कि मैंने कैसे सिलाई हो गई हलकी ठंडी के लिए ड्रेस एक्तम कमफोडेबल और बहुत ही कुबसूरत है गाईस बहुत ही कुबसूरत यह देखें कितनी संदर सी हमने यह पैंट बना दी है और यह है इसके साथ हुडी तो चलिए अब मैं आपको पहना के रिखा देती हूं गोपाल जी को जिसे एक पैर में आप पूरा पहना दें फिर कीच के आप दूसरे पैर में पहना दें बहुत आराम से हो जाएगा कोई लिक्कत नहीं होगी यह देखें यह पूरा अच्छे से फिट आ गई है कोई बहुत बढ़ी नहीं है कि इनका पैर पूरा बाहर निकल जा रहा है बहुत सामने दिखा नहीं आप लगा सकते हैं मैंने आपसन दे दिया है अब मैं देखोंगे अगर मिले का मुझे तुम्हें बाद में लगा दूँगी हुडी पहले हमने एक हाथ में पूरी पहना दे अब हम इनके दूसरे हाथ में पैराएंगे इस फैबरिक की जो हमने यह रुम यह आ गया अच्छे से अब आप इनकी पैंट उपर कर सकते हैं और यहां से यह कैप लगा दे इस तरह से बहुत गजब की फिटिंग आई है अब मैं आपको पूरा दिखाती हूँ और यह थागा रह गया है यह हम अटाएंगे और यहां से यह बंद कर देंगे यह देखें आप टेन के अहां अनुए देखें आप इक हैते हैं इक इंटम जैसे बृल chorus फिटिंग बहुत अच्छी हैं यह था हैं कोपाल जी का सर यह से बाहर निकला है यह मेरे कैची से ज़र्दी से रचा-डैया मैं आप ऐसे कवर कर देती हूं जिससे लिखे ना यह दिखी बहुत से तर लग रही है तो आई होब आप लोगो वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक करें जहांनों को भी सब्स्ट्राइब करें मैं विलेंगे नेक्स्ट पूडियों चुम्ते के लिखे लिखे लिखेशना राधिन